दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो वीडियो देख के आइडिया लग गया होगा किस चीज़ पे हमारी वीडियो होने वाली है। तो आज की वीडियो होने वाली है rolling shutter पे कि rolling shutter लगाने का खर्चा कितना आता है। हमारी कोई भी शॉप की construction हो रही है और एज ए Civil Engineer जहाँ आपको ऐसे भी आइडिया होना चाहिए जो शटर रहता है उसको लगाने का खर्चा कितना आता है और शटर लगवाते समय क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी होती हैं कि आप बेवकूफ़ ना बनो, शटर महंगा ना पड़े, वो, वो काफ़ी चीज़ें हैं क्या चेक करना होता है। तो आज कंप्लीट डिटेल में उसकी देने वाला हूँ। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वो लाल बटन नीचे देख रहा है उसको सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि डेली वीडियोस आती हैं, House construction के रिलेटेड भी होती हैं और अगर आप Civil Engineer हो आपके रिलेटेड भी रहेगी। देखो साथ साथ में आपकी आइडिया लगता जाएगा कि शटर लगता कैसे है, क्योंकि इसका फ्रेम बना बनाया था, जो भी प्रोसीजर किया जाता है यहाँ लाके वो सिर्फ फिक्सिंग का होता है। पहले से ही इसको जो शॉप रहेगी, वेंडर रहेगा, वो बनाएगा उसका पूरा जुगाड़, उसके बाद यहाँ आके फिट कर देगा। देखो अगर हम पहले रेट की बात करते हैं, प्राइसिंग की बात करते हैं, तो दो किस्म के प्राइसिंग इसके किए जाते हैं। एक तो किया जाता है पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, एक किया जाता है केजी के हिसाब से। जैसे भी आप प्रेफरेबल समझो वहाँ शॉपकीपर आपको दे देगा। देखो पर स्क्वायर फीट में जो प्राइस चल रहा है वो चल रहा है एक सौ चालीस रुपये से एक सौ पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट। एक फीट बाई एक फीट का जो पीस, मतलब पूरा अगर आ, मैं एग्जांपल लेते हैं दस बाई दस की आपकी दुकान है, मतलब दस फुट हाइट है और दस ऐसा उसका विड्थ है, तो हो गया हमारा सौ स्क्वायर फीट, ठीक है। तो उसको हम कर देंगे एक सौ पैंतालीस रुपये का लगाता है, मतलब चौदह हज़ार रुपया आपका शटर का खर्चा पड़ेगा पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। फिर केजी में भी आता है, केजी में होता है अस्सी से नब्बे रुपये पर केजी के हिसाब से शटर लगाया जाता है। उसमें मैं आगे बताने वाला हूँ इसमें इंक्लूड क्या होता है, एक्सक्लूड क्या होता है, मतलब को, कौन सी चीज़ें इसी के शटर के साथ आती हैं, कौन सी नहीं आती हैं, और खर्चा किस किस का होता है, टोटल खर्चा कितना पड़ेगा वो बात करेंगे। देखो अगर हम पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जाते हैं तो उसमें क्या होता है, आपको चेक क्या करना है, इसमें जो स्प्रिंग, देखो दो टाइप के शटर लगते हैं, एक तो बाहर फिक्स होता है, मतलब उसका फ्रेम बाहर फिक्स होगा, एक तो पहले से ही ब्रिक वर्क में जब जुड़ाई होती है उसी में जगह खांचा रखा जाता है, अंदर से फिक्स हो जाता है। लेकिन जब अंदर से फिक्स करते हैं तो उसमें जगह थोड़ी जाती है, मतलब लगा लो दोनों तरफ फीट फीट एक एक फुट जगह चली जाएगी और जगह बीच में उतनी बचेगी। लेकिन बाहर से लगाते हो तो आपकी ओपनिंग कंप्लीट रहती है, ये ये फ़र्क है। और जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है वो अंदर से अगर फिक्स किया जाए वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है, अगर बाहर से फिक्स कर रहे हैं वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, वो एज यूजुअल सामने दिखता है। अगर हम बात करें जब पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हम ले, लेने जाते हैं तो उसमें आपको देखना होता है जो इसमें चद्दर यूज़ की जाती है बनाने के लिए वो एम एम में होती है, मतलब तिरसठ चौंसठ पैंसठ एम एम की वो आती है। तो आपको चेक कर लेना है आप किस एम एम की वो यूज़ करने जा रहे हो।
उस पर देख लेना है कि I S mark है कि नहीं है और उस पर गॉज लिखा है नहीं लिखा है, ये सब चीज़ें चेक कर लेनी है, उसके बाद शटर खरीदना है। और बाकी अगर हम मेन चीज़ जो होती है, जो ये शटर लगता है, जो उसका ऊपर रॉड होती है, जो उसमें रोलिंग वो लगा होता है स्प्रिंग, वो देख लेना है कौन सी कंपनी का है, क्योंकि सब कुछ उसी पे। अगर वो लोकल कंपनी का यूज़ किया गया, थोड़े टाइम बाद स्प्रिंग जाम हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, या जो रॉड यूज़ की है उसमें क्रोजन लग जाएगी। तो ये आपको पहले चेक कर लेना है कि जो उसमें रॉड, rolling shutter, ये सब चीज़ें किस कंपनी की यूज़ की जा रही हैं। लोकल ब्रांड तो नहीं है, टाटा की आती है, भूषण की आती है, जिंदल की आती है, सब चीज़ें आपको चेक कर लेनी है। अगर आपको केजी में मिलता है, केजी में सही है। केजी में होता क्या है, उसमें क्वालिटी अच्छी लगाई जाती है एज देखा गया है, क्योंकि उसमें क्या होता है वेट के हिसाब से अगर अच्छी क्वालिटी का सामान लगाएंगे तो वेट बढ़ता है, तो उसी हिसाब से उसको पैसे मिलते हैं। अगर आप पर केजी के हिसाब से लेते हो मेरे ख्याल में तो आपको शटर अच्छी क्वालिटी का मिल सकता है, लेकिन अगर आप पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जाते हो तो उसमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है, आपसे घोटाला कर सकते हैं कि आपकी जो चादर यूज़ की गई है वो थोड़े कम एमएम की यूज़ की गई हो, तो ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं। अभी अब हम आते हैं इसके रेट पे। देखो सौ दस बाई दस का हमारा दुकान का फेस था, मुँह था, तो एक सौ पैंतालीस रुपये हमने रेट पकड़ा, एक सौ चालीस पकड़ो, चलो सिंपल भाषा, तो हो गया हमारा चौदह हज़ार रुपया। किसका हो गया? सिर्फ शटर का, ठीक है। अभी इसमें ऊपर आप देख रहे हो, ऊपर एक जब स्प्रिंग लगता है तो वो खाली सा रहता है, तो अगर आप खाली भी छोड़ सकते हैं लेकिन उसके ऊपर कवर लगाना सही रहता है, क्योंकि पानी वानी नहीं लगेगा डायरेक्ट रॉड को। ये जैसे कवर देख रहे हो, इस कवर का अलग से खर्चा होता है। चौदह हज़ार रुपया हो गया हमारा शटर का, और जो ऊपर कवर रहता है उसका पर स्क्वायर फीट के हिसाब से डेढ़ सौ से दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट होता है, तो वो अलग से हो गया। और ये जो सामने आप शटर देख रहे हो, इसको लगाने का खर्चा आया इक्कीस हज़ार रुपये। कितना? इक्कीस हज़ार रुपये। अगर आपका कोई बारह बाई बारह की दुकान है, उसका मुंह है बारह बाई बारह का, तो आपका अप्रॉक्स आप बीस हज़ार से बाईस हज़ार रुपया पर स्क्वायर फीट, मतलब बाईस हज़ार रुपया खर्चा आप लेके चल सकते हो, क्योंकि इसमें लॉक जो लगता है नीचे लॉक करने वाला, साइड वाले दो रहेंगे लेकिन बीच में जो लॉक रहता है उसका खर्चा अलग होता है, वो पंद्रह सौ से स्टार्ट होता है, बाकी आगे तक वो चला जाता है। फिर दूसरा जो खर्चा इसमें रहता है वो रहता है लेबर फिक्सिंग का, तो लेबर फिक्सिंग का वो लेते हैं हज़ार से पंद्रह सौ रुपया। बाकी ट्रैवलिंग का जो ऑटो पे मटेरियल आएंगे पाँच छः सौ रुपये उसका, मतलब चौदह हज़ार वो हो गया था। बाकी दो तीन हज़ार रुपये का कवर बनता है, तीन हज़ार रुपये का कवर आपका बनेगा, हो गया सत्रह हज़ार। फिर आपका अप्रॉक्स लेबर जो लगेगा, लेबर कॉस्ट लगेगी, वो लगेगी पंद्रह सौ रुपया, मतलब साढ़े अठारह हज़ार हो गया। फिर आपका पाँच सौ रुपया ऑटो का उन्नीस हज़ार हो गया। तो इस हिसाब से वो खर्चा बनता है, मतलब आपका उन्नीस से बीस हज़ार रुपये पकड़ के चलो आजकल शटर का खर्चा चल रहा है। और पर स्क्वायर फीट के हिसाब से एक सौ पैंतालीस से एक सौ पैंसठ हो गया। क्या क्या चीज़ें चेक करनी है वो भी आपको आइडिया लग गया। तो I hope आपको आइडिया लग गया होगा शटर, rolling shutter लगाने का खर्चा कितना आता है और क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी है। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ऐसी चीज़ें मैं देता रहता हूँ।